बैटरी चारजिंग बैटरी चारजिंग लाइक बाद पॉन स्मोक पॉन हेलो दोस्तों वेलकम टो माइटूब चैनल आज की वीडियो में एक पारफूर रोबोटिक स्मोक मसिन बनाने वाले हैं जिसे की बनाना बहुत ही आसान है और इसे मेंने कारबोर से बनाया है आप भी इसे घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हो तो इस वीडियो को आन तक जड़ देखेगा अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक करें और अगर आप हमारी चैनल पर नहें तो नीचे दिएगे सब्सकाब बटन को दबा देजिसे कि आप हमारे वीडियो देख सकते हैं सबसे पहले तो इसमोक मसिन को बनाने के लिए एक छोटा सा डिब्बी ले लेंगे और उसमें कुछ इस परकार से होल कर देंगे उसके बाद एक DC मोटर ले लेंगे और मोटर को वायर के साथ अच्छे से सॉल्डिंग कर देंगे सॉल्डिंग हो जाने के बाद मोटर और डिब्बे को अच्छे से गुलूगन की साइता से चीपका लेना है उसके बाद PVC सीट का एक प्रोपेलर बना लेना है मैंने पहले से ही बना लिया हूँ आप भी इसी तरह बना लिजिएगा इस परकार का एक सिरिंच ले लेंगे और सिरिंच के आगे का साइट अच्छे से कटर की साइता से काट लेंगे उसके बाद DB के ढकन में इसे अच्छे से चिपका लेंगे अब हम इस परकार का एक पाइप ले लेंगे और पाइप को 10 संटि मिटर लंबाए में काट लेंगे उसके बाद हम इसे DB के होल में सेट कर देंगे और उपर से गुलुगन लगा देंगे जिसे की हवा निकलना सके और ये अच्छे से काम करें अब हम डिब्बी और धकन को अच्छे से गुलुगन की सायता से चीपका लेंगे चीपका लेने के बाद यह पूरी तरळ से बनके तेयार हो गया है अब इसके आगे का पार्ट बनाएंगे हो, हो, हो इसके आगे का पार्ट कैमा लगो का का . कुई परो थो इसके आगे झाल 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 झाल